जब अबे इमानुएल मैक्रो बोलें ग्यालो बचुर गुलोते बांगलदेशर उन्नायोन गोटा बिश्यर नजोर केड़े थे ठाकर संगे पैरिसर बुंधुत्तो शुक्ति शली गोटत चन मैक्रो मैक्रोन का विजट बंगलादेश फ्रांस के जो सदर हैं और वहां पर जाकर उनका एक बड़ा स्टेटमिंट सामनी आया है वो स्टेटमिंट आपके सामने रखेंगे उसे की ओपर बंगलादेशी एक न्यूस चैनल की वीडियो है हमारे पास उस वीडियो को भी देखेंगे किसे रही जनाब बंगलादेश की करें हैं कि बंगलादेश की तरकी ने दुनिया को हैरान कियाए वह कैरें के फरांस और में आके बंगलादेश में गो मेरे माइड में तो ये बात थी कि बंगला देश तो बहुत भी बिच्छडा हुआ पता नहीं पस्मांदा इलाका इस तरह से बैकवर्ड और पता नहीं क्या कुछ पूर कांट्री के नाम से भी आपको बता नहीं ये इंडिया इसके उपर काफी प्रॉपगंडा करता हुआ न दुनिया के लिए बंगला देश ने ऐग्जम्पल सट की है यह मैं नहीं कहा रहा ह worker동 जो प्रांस के सदर है वो कहरे हैं कि मैंने जव बंगला देश का स्परें नोका वाच्ट वो इसने देखा धाका रिवर पर बैठे हैं फिर उसके बाद बंगला देश का जौ का केपिटल है उसकी development infrastructure को दे कर बहुतIN जज्यादा खुश हुए वो कह रहे हैं के हमें खुशी होगी के अगर हम invest करें अगर हम मदद कर सकें यानी बंगला देश की बंगला देश की development में अपना हिसा डाल सकें बंगला देश की आई उसके बाद infrastructure में अगर हम participate कर सकें तो हमारे लिए एक बड़ी एजास की बात होगी और फिर उन्होंने शेख असीना जी की भी कुछ तारीफें की हैं तारीफें क्या तारीफों के पुल बांदी हैं ये भी वीवर्स हम इसके उपर बात करेंगे इस वीडियो में तो आखिर तक मेरी रिक्वेस्ट इस वीडियो को आप जरूर देखिएगा वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूटुग चैनल एहसान रियक्षन को सब्सक्राइब ने किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बैल आइकन भी प्रेस कर दें वीडियो को लाइक भी किया करें और कोमेंट सेक्षन में आप अपनी फीडबाक से में जरूर आगा भी किया करें लेजी वीडियो देखते हैं 3,2,1,&Q बिमान बंदरे फराशी एई ओती थीके बरण कोरे निते उपस्थित छिलेन प्रधान मंत्री शेखा सिना फुलेल शुभेच्छाई तीनी शागत जानान इमानुएल मैक्रो के परे लाल गाली चाई हेटे ओभर्थना मंचे दाडिये राष्ट्रियो सालाम ग्रहन करें मैक्रो रिती ओनुजाई बेजे ओठे दुई देशेर जातियो संगीत एर पर सशस्त्र वाहिनीर चौक शदोर्षो देर शुषत जीतो गार्ड परिदर्शन करें इमानुएल मैक्रो प्रधन मंत्री शेहासीना प्रेजेंटर्स लाइने अपेक खुमान बांगलादेशेर मंत्री शोहो उन्नान नो उर्थोतनो कर्मो कर्ता देर इमानुएल मैक्रो संगे पोरी जय कुरिये दयान बहुं मेलकम भी किया गया जाने न धाका एर्पोर्ट में जब यह उत्रें है इंटर कॉंटिनेंटल में प्रधन मंत्री शेहासीना आयो जीतो नोई शोभोजे जोग द्यान तारा दो दिन के सफर पे आया उपभोग करें मैक्रो राष्ट्रियों एई भोज सभाई संखिप्त बोक्तब बोड़ाखें प्रधन मंत्री शेहासीना तिनी बोलें फ्रांस बंगलादेशेर परिक्खेतो बंधू आगामी ते एई शंपरको आरो कोभीर हबे बोक्तब पर एकपोड़ जाए इमानुएल मैक्रो के स्टेजे आमडर जूस खिते आओ भन जानन शेखा सीना क्या बात है या और यह अच्छी मेमान वाजी थी है बंगलादेश की प्राइम मिस्टर दूस अब इस प्रांस अब्रस्टेड देवल्पमेंट पार्टनर भी काया के उन नहीं है मारा फ्रांस क्या बात है जूस कुग दे रही है उने क्या बात है या जब अबे इमानुएल मैक्रो बॉलें ग्यालो बच्छर गुलो ते बंगलादेशर उन्यों गोटा बिजाएं नजोर केड़ थे ठाकार शंगे प्यारिस्टेर बॉंधुत्तो सोक्तिशाली कोटाचान मैक्रो I think the best way to pay tribute to the martyrs will be to acknowledge the tremendous success of Bangladesh over the years. This way, definitely, climate change, a sustainable approach from a geopolitical point of view in this region is possible because what you did during the past decade is just a unique economic success. शोंबर शोकले धन्मोंडी बुत्त्रिश नमबोरे जातिर पितर प्रतिक्रितिते स्रोधा जानाबेन फोराशी प्रेसेडेंट एरपोड प्रधन्मोंच रिर्कार जलोए आनुस्ठानिक दिपक्खिक बोईठोक अनुस्ठीतो हवार कोथारोएद से फ्रांस ओ यह उने सपैसली हुएं इस तरह से तरकी किया और पंदरह बीस सालों में वो कहा रहे हैं जिस तरह से बंगलादेश ने खास तोर पे डिवेल्बिमेंट की है और इनकी एकॉनमी ग्रो कर रही है इस तरह किसी और मुलक नहीं की और उनकी यह बिकाया है फ्रांस के सदर ने क सबक हासिल करना चाहिए एक्जेंपल है दूसरे देशों के लिए मुलकों के लिए जिस तरह से बंगला देशी ने तरक्य की है और साथ इसाथ उन्होंने का कि यानि मैकरोन को इन्वाइट करते हैं तो उनको पेश करती है सदर का वहां पे पहुंचना धाका में तो कुछ मीडिया आउट रैट इसके उपर बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं के जी ट्वांटी अभी खत्म क्या हुई लेकिन वो अभी भी जो बड़े-बड़े सरवराहान है यह लीडर्स हैं बड़े मुमालिक के उनके जो विजट वो के का वो भी खत्म नहीं हुए यानि एक वीडियो है उसके उपर भी हम बात करेंगेंगे नेक्स्ट वीडियो में के वह कह रहे हैं है इंडियन मीडिया ही कह रहा है कि देखें जो जो बाइडन है वो वेइतनाम चले गए और मेकरॉन बंग्ला देश में चले गए और बंगलादेश में जाके उसने बड़ी बड़ी एग्रिमेंट करना शुरू कर दी हैं बड़े बड़ी डील साइन करना शुरू कर दी हैं बंगलादेश के साथ लेकिन जी जिस तरह से मैकरोन की बाडी लेंगविज बता रही है देखा है मैंने खुद उनको वह तो बड़ी पॉजिटिव है और वह दोस्ती फिर वहां पर उनका वाम वेलकम वह भी काबले दीद है वह बहुत इंट्रस्टिंग यह मुझे तो वीडियो लगी है और फिर इन दोनों देशों के दरम्यान बड़ा चा तालुक भी देखता हो मुझे नजर आ रहा है लेकिन स्पेशल उनने तारिफ की है शेख हसीना की कि यह एक ऐसी लीडर है जिन्होंने बंगलादेश को बहुत ही ज्यादा तरक्ती की तरफ लेकर आई है डेवेल्मेंट किये देखे ना बंगलादेश LDC से डेवेल कंट्री बन गया है लिस डेवेल्पिंग कंट्री से और में चेंज की ऊपर बंगलादेश ने बड़ा काम किया है और खेर जब कोई कौमे कोई मुलक कोई उसका सरभरा बड़े अच्छे काम करता है पोजिटिव वे पे चाता है तो पिर तारीफ तो करनी पड़ती है बड़ी इंट्रस्टिंग वीडियो थिविए आप इसके बार